Bollywood के खिलाड़ी कुमार की फ़ीस सुनकर तो लोग दांतों तले जीभ दबा लेते हैं। चौदह साल पहले जब MasterChef India का पहला सीज़न आया था, तब Akshay Kumar भी जज थे। सोचिए, एक तरफ़ खानों के जादूगर Sanjeev Kapoor और दूसरी तरफ़ Bollywood का स्टार। लेकिन Akshay Kumar की फ़ीस इतनी ऊँची थी, शायद Sanjeev Kapoor ने भी एक पल के लिए सोचा होगा, क्या मैं इतनी फ़ीस लेने की हिम्मत कर सकता हूँ? Akshay Kumar के बाद ये शो भारत के सबसे मशहूर Chef Sanjeev Kapoor के पास गया। उन्होंने शो करने की हामी तो भर दी, लेकिन मेकर्स के सामने ऐसी शर्त रखी कि उनके होश उड़ गए। उन्होंने Sanjeev Kapoor से साफ़ कह दिया, नहीं धन्यवाद। सिद्धार्थ कन्नन के साथ हुए बातचीत में MasterChef Sanjeev Kapoor ने खुद इस बात का खुलासा किया है। उन्होंने बताया, जब MasterChef का ऑफ़र आया, हम पहले से ही एक खाने का शो कर रहे थे। हमें अंदाज़ा था कि ये शो कितना बड़ा हिट होने वाला है। फिर MasterChef वाले मेरे पास आए। उन्होंने बताया कि एक जज तो फिक्स हो गया है और वो कोई और नहीं, बल्कि Akshay Kumar है। संजीव कुमार आगे कहते हैं, उन्होंने मेकर से कहा कि वो शो करेंगे, लेकिन वो Akshay Kumar से एक रुपए ज़्यादा फ़ीस चार्ज करेंगे। Akshay Kumar से ज़्यादा फ़ीस देने की बात पर उनको निकाल दिया गया। हालाँकि पहले सीज़न के बाद मेकर्स ने Sanjeev Kapoor को कास्ट करते हुए Akshay Kumar को रिप्लेस कर दिया। आपको बता दें, MasterChef India के एट सीज़न आ चुके हैं और हर सीज़न के साथ इस किचन का तापमान बढ़ता ही गया। Sanjeev Kapoor ने तो इस शो को अपनी रसोई की तरह चलाया था, लेकिन उनके बाद VikasKhanna और RanveerBrar जैसे नए शेफों ने इस शो में धूम मचा दी। ऐसी ही न्यूज़ अपडेट रहने के लिए Wahiyat Talk को सब्सक्राइब करें।